अब आपको बताते हैं कि अगर आप सिद्ध कुंजिका स्तोत्र का नवरात्रि में पाठ करते हैं या रेगुलरली नियमित रूप से दैनिक जीवन में इसका पाठ करते हैं तो क्या फल मिलते हैं। व्यक्ति को वाणी और मन की शक्ति मिलती है। मन की शक्ति बहुत महत्वपूर्ण है। मन एव मनुष्यानाम कारण बंधन मोक्षयो, मन ही व्यक्ति के बंधन का और मुक्ति का कारण है। इसलिए स्तुतियों के साथ जो सबसे अहम चीज है, महत्वपूर्ण चीज है, वो है मन की ताकत। इसलिए मन की शक्ति मिले, मन मजबूत हो, वाणी अच्छी हो, वो ताकत आपको कुंजिका स्तोत्र से मिल जाएगी। आपके अंदर असीम ऊर्जा का संचार होगा, आपको ऐसा अनुभव होगा कि आप बड़े शक्तिशाली हो गए हैं, आप दुनिया का कोई भी काम कर सकते हैं, हर स्थिति परिस्थिति में रह सकते हैं। ये ऊर्जा, ये भाव कुंजिका स्तोत्र का पाठ करने से प्राप्त होता है। अगर आपके ग्रह खराब हैं तो उन खराब ग्रहों के प्रभाव से छुटकारा मिलता है। खासतौर से मेरा अनुभव कहता है कि अगर आपका बुध खराब हो या बुध की वजह से जीवन में दिक्कत हो तो कुंजिका स्तोत्र का पाठ बड़ा अद्भुत होता है। जीवन में धन समृद्धि मिलती है, क्योंकि धन तो सबके लिए आवश्यक है और धन समृद्धि अगर चाहते हैं तो कुंजिका स्तोत्र का पाठ करिए। तंत्र मंत्र की नकारात्मक ऊर्जा का असर नहीं होता। बहुत सारे लोग ये शिकायत करते हैं कि मेरे ऊपर इसने तंत्र कर दिया, मेरे ऊपर इसने मंत्र कर दिया, मैं तंत्र मंत्र से परेशान हूं, मुझे नजर लग जाती है। ऐसे लोग अगर सिद्ध कुंजिका स्तोत्र का पाठ करें तो वो किसी भी तरह के तंत्र मंत्र से बचे रहेंगे, सुरक्षित रहेंगे। अब ये जानना अहम है, जरूरी है कि सिद्ध कुंजिका स्तोत्र का पाठ किया कैसे जाएगा। फायदा तो होगा, लेकिन पाठ करने का सही सिस्टम क्या है, तरीका क्या है।